नमस्कार, AnaadiTV के खास कार्यक्रम POWER CORRIDOR में आपका स्वागत है और मैं हूँ मनोज वर्मा।
और मैं ब्रजेश चौकसे।
POWER CORRIDOR में हम बात करेंगे सरकार, सियासत और ब्यूरोक्रेसी के फैसलों की अंतर्गता की और पड़ताल करेंगे कि आखिर इन फैसलों के मायने क्या हैं। तो शुरू करते हैं खबरों की खबर लेने का ये सिलसिला। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान मिशन मोड में आ गए हैं और पचमढ़ी के मंथन में मंत्रियों को खुलकर अपनी बात रखने का मौका मिलने से अफसर बेचैन है। दरअसल पचमढ़ी में शिवराज अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव का रोड मैप बना रहे हैं, जिसने अधिकारियों की धड़कनें बढ़ा दी है। इस मंथन के बाद कलेक्टर कमिश्नर कॉन्फ्रेंस होना है और अफसरों की अदला बदली तय मानी जा रही है। कई जिलों के कलेक्टर एसपी भी प्रभावित होंगे। मंत्रालय में भी आला अफसरों के विभाग बदले जा सकते हैं और इस बदलाव में मंत्रियों की पसंद और नापसंद का भी ख्याल रखा जाएगा। मंथन के बाद मंत्रियों को टास्क तो मिलेगा ही, इसे पूरा करने के लिए अफसरों की टीम भी मुहैया कराई जाएगी। तो अगले विधानसभा चुनाव के हिसाब से जमावट होगी, लापरवाह अफसरों को लूप लाइन में भेजा जाएगा और परिणाम देने वाले अफसरों की फील्ड में तैनाती होगी। लंबे समय से खाली पड़े पदों को भी पसंद नापसंद देखकर भरा जाएगा। तो इसी मंथन और चिंतन और होने वाले संभावित बदलाव को समझेंगे हमारे सहयोगी ब्रजेश के साथ। तो ब्रजेश जी, हमने देखा है कि अभी पिछले दिनों मुख्यमंत्री ने एक वीसी ली थी जिसमें कलेक्टर कमिश्नर कॉन्फ्रेंस थी और अप्रैल के पहले सप्ताह में फिर से एक बड़ी कॉन्फ्रेंस होना और इसके पहले जो दो दिन का मंथन है और जिसमें एक खास बात है कि इसमें से ब्यूरोक्रेट्स को दूर रखा गया, एक एक स्टाफ का सदस्य आया है और जो ये मंथन हो रहा है, तो जो हम जिक्र जिस बात का हमने शुरुआत में किया है, तो क्या लग रहा है कि अभी से तेईस की जमावट हो जाएगी या शायद कुछ एक मौका और देंगे मुख्यमंत्री अफसरों को?
देखिए, मुख्यमंत्री खुद स्पष्ट कर चुके हैं मनोज जी कि ये हमारी जो मंथन और चिंतन होने वाला है ये रोड मैप तैयार करेगा, क्योंकि चुनाव में के लिए आपके पास 18 माह बचे हैं और हम देखते हैं कि कई अधिकारियों के, जैसे प्रमुख सचिव स्तर के, एसीएस स्तर के अधिकारियों के अपने मंत्रियों से पटरी नहीं बैठती है।
बिल्कुल।
तो इस बार जो अधिकारियों को वहाँ से दूर रखा गया उसके पीछे ये कि मंत्री अपनी बात खुलकर कह सके, अधिकारी वही वहाँ पे रहेंगे मौजूद। जब इस तरह से विभाग का प्रेजेंटेशन होगा, प्रेजेंटेशन देने के बाद जो मंत्रियों को खुलकर एक खुला मंच उपलब्ध कराया जाएगा बाकायदा कि वो अपनी बात खुलकर कह सकते हैं बिना किसी लाग लपेट के, बिना किसी डर के। ये सरकार को सचेत कर सकते हैं कि क्या काम कमियाँ हैं, ब्यूरोक्रेट्स कैसे काम कर रहे हैं और कहाँ अड़ंगे लगा रहे हैं। तो इस हिसाब से हम जब देख रहे हैं कि जो मंथन होगा उसका जो निचोड़ आएगा, खासकर वो सरकार के लिए ज़्यादा अहम रहेगा, खासकर मंत्रियों के लिए भी। कई मंत्री ऐसे हैं जो कहते हैं कि हमारे पीएस से नहीं बन रही है, विभाग के अधिकारी उनके सुन रही रहे हैं, इस तरह की शिकायतें भी रहती हैं। लेकिन अब मुख्यमंत्री ने साफ संकेत दे दिए हैं कि जो 18 माह बचे हैं उसके हिसाब से टास्क तय किए जाएँगे, तो मंत्रियों को भी फ्री हैंड दिया जाएगा। निश्चित तौर पर जब फ्री हैंड दिया जाएगा तो उनके विभाग में भी अधिकारी उनकी पसंद के होंगे, क्योंकि जो अड़ंगे ना लगाएँ, जो उनके अनुसार काम चल सके।
बिल्कुल
कल को मंत्री ये ना कह सके कि भाई हमें जो आपने टास्क दिया था लेकिन नौकरशाही उसमें अड़ंगे लगा रही है तो हम काम नहीं कर पा रहे हैं। और इसके अलावा आप क्योंकि अठारह माह बचे हैं मनोज जी, मैं बार बार अठारह माह का जिक्र इसलिए कर रहा हूँ कि उन कलेक्टरों और एसपी को भी बदला जाएगा जो तीन साल करीब हो चुके हैं, क्योंकि यदि आप बाद में उनको बदलोगे तो वो जमावट नहीं कर पाएँगे।
बिल्कुल।
तो इसके हिसाब से उनको अभी से आपको ऐसे अधिकारियों को वहाँ तैनात करना पड़ेगा, क्यों फिर चुनाव आयोग के हटाना पड़ेगा।
और आपने नहीं किया तो फिर चुनाव आयोग के निर्देश पर आपको हटाना पड़ेगा,
तो वो अभी से जमावट ऐसी कर लें, अपने पसंद के अफसरों को वहाँ ले जाएं। और इसके बाद जो आठ अप्रैल को जो कलेक्टर कमिश्नर कॉन्फ्रेंस होगी उसके बाद देखेंगे हम सर्जरी होगी। और इसी तरह से बात करते हैं हम पुलिस मुख्यालय की। पुलिस मुख्यालय में तमाम तरह के पद जो फील्ड के पद भी हैं बहुत सारे खाली पड़े हुए हैं, क्योंकि जो पूर्व डीजीपी थे विवेक जौहरी, उन्होंने एक माह पहले से ही तबादले पे किसी तरह के हस्तक्षेप करने से मना कर दिया था, कोई भी तबादले नहीं हो रहे थे, वो ठप प्रक्रिया थी।
क्योंकि बाद में विवाद उठता है कि आपने चहेतों को या बिल्कुल
बाद में विवाद उठता है कि वो जाते जाते अपने चहेतों को उपकृत कर गए हैं, तो उन्होंने इस पर सावधानी बरती और कोई तबादले नहीं हो पा रहे। तो ऐसे तमाम तरह के फील्ड के मतलब जिलों में एसडीओपी से लेकर सीएसपी से एडिशनल एसपी तक के ऐसे पद भी खाली पड़े हुए हैं। और जो माना जा रहा था कि होली के बाद उनकी तैनाती कर दी जाएगी, वहाँ पदस्थ कर दिया जाएगा, लेकिन वो नहीं हुआ। इस मंथन के बाद वो भी बदलाव होगा। तो ये मंथन महत्वपूर्ण इसलिए है। और हम जो बात कर रहे हैं कि अधिकारियों में धड़कन क्यों बढ़ी हुई, तो अधिकारियों के बदलाव भी अब एक उससे नहीं होंगे, उनके बदलाव होंगे मंत्री की मंशा अनुसार होंगे। जिलों में जाएंगे तो नेताओं की और मंत्रियों की मंशा के अनुसार जाएंगे। और जो बात हम कर रहे हैं कि एक तो फील्ड में जो आप काम कर रहे हो, परिणाम चाहिए अब सरकार को कि आपको जो टास्क दिया गया है वो कार्य समय सीमा पे पूरा करें और समय से पहले पूरा करने का जो एक दबाव है ब्यूरोक्रेसी पे, उस दबाव में जो सफल हो जाएंगे, पिछले दिनों भी किया था।
बिल्कुल, जिसका जिक्र आपने पिछले दिनों भी किया था सागर का स्मार्ट सिटी को लेकर जो कुछ,
तो आप देखिए कि क्योंकि काम करके देना है तो ऐसे अफसरों को आप मैदान में देखेंगे जो काम समय पर नहीं करके दे पा रहे हैं उनको आप लूप लाइन में पहुंचा दिए जाएंगे। तो इस मंथन की वजह से इस कारण धड़कनें बढ़ी हुई हैं अफसरों की।
लेकिन इसको लेके मुख्यमंत्री समय समय में हमने देखा निर्देश देते रहे हैं, एक्शन होता भी रहा है, कुछ कुछ अफसरों पर गाज भी गिरी है। और जैसा आपने फिर दो तीन बार उसका जिक्र किया, अट्ठारह महीने ही बचे हैं, तो इस जमावट में क्या मंत्रियों की पसंद का भी ध्यान रखा जाएगा? क्योंकि अभी तक ये होता था कि मुख्यमंत्री की पसंद का ध्यान रखा जाता था, लेकिन क्या लग रहा है कि मंत्रियों की पसंद का ध्यान रखा जाएगा और नीचे तक इसमें हम बदलाव देख सकते हैं?
देखिए मनोज जी, मुख्यमंत्री को तमाम अफसरों से सीधा संपर्क रह चुका है, खासकर बड़े अफसरों से। वो जानते हैं कि किसकी कितनी क्षमता है, सीधे टच में है। तो ऐसा नहीं है कि मंत्रियों की एक तरफा ही चलेगी कि उन्होंने कहा कि मुझे ये वाला प्रमुख सचिव चाहिए या मुझे ये वाला अफसर चाहिए। उसके कार्य पद्धति भी देखी जाएगी, वो किस तरह से कार्यशैली है उसके, किस तरह से काम करते हैं, बेहतर परिणाम देने वाले हैं या नहीं है। इस तरह से नहीं है कि आप अपनी मर्जी से सुविधा के अनुसार अधिकारी ले लो। हाँ, आपकी चलेगी यदि आपसे किसी की पटरी नहीं बैठ रही है तो जो मंत्रियों और अफसरों के जो झगड़े हैं वो एक तरह से खत्म करने की प्रक्रिया होगी कि जिसमें जो तमाम तरह के आरोप लगते हैं कि मंत्रियों की तरफ से कि अधिकारी उनकी सुनवाई नहीं कर रहे हैं, ऐसे अफसरों को जरूर बदला जाएगा, दूसरे विभागों में भेजा जाएगा जिस मंत्री के अनुसार, क्योंकि वो मंत्रियों के काम में जो अड़ंगा डलाएंगे, क्योंकि टास्क दिया जा रहा है तो मंत्रियों को फ्री हैंड दिया जा रहा है और मंत्रियों को यदि कोई काम में अड़ंगे डला रहे हैं अधिकारी, यदि उनकी पटरी नहीं बैठ रही तो ऐसे अधिकारियों की पोस्टिंग वहां की जाएगी कि दोनों तालमेल बनाने, समन्वय बना के काम को अति शीघ्र पूरा करा लें ताकि जो चुनाव है उसका लाभ उठाया जा सके।
बिल्कुल। निश्चित तौर पर। चलिए अब अगली खबर का रुख करेंगे।
शिवराज सरकार की चौथी पारी में आईपीएस और आईएफएस अफसर तो नप ही चुके थे, अब एक आईएएस अफसर भी रडार पर आ गए हैं। ये अफसर हैं न्याज खान, जिन्होंने एक controversy film the Kashmir file पर सोशल मीडिया पर अपनी भावनाएं व्यक्त कर खुद मुसीबत मोल ले लिए। सरकार ने फिलहाल खान को नोटिस थमाकर स्पष्टीकरण मांगा है, लेकिन सूत्र बताते हैं कि सरकार पर कार्रवाई का भारी दबाव है। खुद ब्यूरोक्रेसी का एक धड़ा सख्त कार्रवाई की पैरवी कर रहा है। तर्क दिए जा रहे हैं कि ऐसा नहीं करने पर अन्य अफसर भी इस तरह की अनुशासनहीनता कर सरकार के लिए संगठन या संकट खड़ा कर सकते हैं। ब्यूरोक्रेसी में डर बना हुआ है कि इस कारण एकाध अफसर को नाप देना चाहिए और ये मौका खुद न्याज खान ने एक बार नहीं कई बार उपलब्ध कराया है, फिर मेहरबानी क्यों? मामला सीएम के संज्ञान में है और उन्हें ही फैसला लेना है। सूत्रों की माने तो जल्द ही suspend special DG Purushottam Sharma और आईएफएस मोहनलाल मीणा की कतार में न्याज खान भी नजर आ सकते हैं। इसी खबर को बेहतर तरीके से समझने की कोशिश करेंगे मनोज जी से। मनोज जी, अभी तक छोटे-छोटे अधिकारियों पर कार्रवाई हो जाती थी, निचले स्तर के अधिकारियों कर्मचारियों पर जल्दी कार्रवाई हो जाती थी, लेकिन हम देख रहे हैं कि आईएएस, आईएफएस और आईपीएस कोई नहीं बच रहा है।
बिल्कुल।
पुरुषोत्तम शर्मा को किस तरह से मुख्यमंत्री ने एक मामले में जब वीडियो वायरल हुआ, उनकी पत्नी से मारपीट किया, तत्काल सस्पेंड करने के निर्देश दिए और पिछले दो ढाई साल से वो सस्पेंड चल रहे हैं। अभी उनकी दो विभागीय अवधि बढ़ रही है, अभी दो विभागीय जांच भी हो रही है कि उनने गलत तरीके से तबादले कर दिए थे और उन तबादलों के कारण एक तरह से ये माना जा रहा है कि उनकी जांच स्पष्ट हो जाएंगी, जांच में प्रूफ हो जाएगा तो उनको 50-20 के फार्मूले के तहत घर बैठाने की तैयारी है।
और लगातार अवधि बढ़ रही है और दो विभागीय जांच है। बिल्कुल।
दूसरे हैं आईएफएस मोहनलाल मीणा, जो महिला यौन शोषण के मामले में और एक रिश्वत के मामले में घिरे हुए हैं, वो भी सस्पेंड चल रहे हैं। हालांकि उन्हें बहाल करने की कोशिश भी हुई थी बीच में, लेकिन सरकार ने उसमें सफलता हासिल नहीं होने दी। उन्होंने कहा था कि तय समय पर नोटिस नहीं दिया गया, उनको विभागीय जांच डी नहीं की गई है, इसलिए उनको बहाल कर दिया जाए। कार्मिक विभाग ने इस मामले में सरकार से जवाब तलब भी किया है, लेकिन आसार नहीं दिख रहे हैं कि उनको भी इतनी जल्दी माफी मिल जाएगी।
बिल्कुल।
और ऐसी परिस्थितियों में आईएएस नियाज खान ने खुद ही अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार ली।
निश्चित तौर पर, और देखिए एक बार दो बार नहीं, लगातार वो कर रहे हैं। आप देखिए शुक्रवार सुबह चार बजे उन्होंने ट्वीट किया था, हालाँकि बाद में इस ट्वीट को हटा दिया है।
हम्म।
फिर शनिवार की सुबह वो फिर सूट बूट, जब उनको नोटिस मिलता है तो फिर से वो अपना एक वो ट्वीट करते हैं जिसमें वो सूट बूट में अपनी फ़ोटो डालें कई सारी। और जिस प्रकार से वो पिक्चर को लेकर उन्होंने जिस प्रकार के शब्दों का उपयोग किया खास तौर से, और ये एक तरह से जो हम कह रहे हैं विमनस्यता की जो उन्होंने बात की, क्योंकि देखिए पिक्चर की जहाँ तक बात है, हमने देखा है कि सेंसर बोर्ड को अगर कुछ उसमें गलत लगता है तो सेंसर बोर्ड पहले ही पिक्चर से या तो ऐसे दृश्य काटने को कह देता है या उनको सर्टिफिकेट नहीं मिलता है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन इस पिक्चर को अगर सेंसर बोर्ड ने पास किया है, बिल्कुल,
और जब उसके लिए एक पूरा महकमा है और जब वो सियासी मामला हो गया है, सियासत में उसमें तमाम तरह के आरोप प्रत्यारोप लग रहे हैं, तो कम से कम अफसरों को तो मौन साध लेना चाहिए, क्योंकि उनकी सिविल सेवा रूल्स जो है उसमें बाकायदा इस तरह का प्रावधान है कि आप ऐसी अभिव्यक्ति नहीं कर सकते जिससे सरकार को कटघरे में खड़ा कर रहे हो आप और लोगों में बेमनस्य फैल रहा हो।
क्योंकि बिल्कुल निश्चित तौर पर जिन शब्दों का जैसे मैंने शुरुआत में कहा है, जो उन्होंने प्रयोग किया है कि मुस्लिमों पर अत्याचार पर भी पिक्चर बनना चाहिए, तो जाहिर सी बात है हमने देखा है कि कई सारे अगर अधिकारियों ने जब पहले समय से पहले रिटायरमेंट लिया या वो राजनीति में गए, उत्तर प्रदेश में हमने देखा असीम अरुण हो चाहे राजेश्वर सिंह है, तो अगर नियाज खान को ऐसा लगता है तो वो पुलिस या वो अपने महकमे से इस्तीफा दें और फिल्में बनाने लग जाए। हमने देखा कि उसके पहले भी कई सारे अफसर जो मध्य प्रदेश के रमेश थेटे की अगर हम बात करें कि वो भी इस प्रकार के विवादों से घिरे रहे और शायद वो इकलौते देश के ऐसे आईएएस थे जो किसी ज़िले में उनको कलेक्टर ही नहीं मिली। बाद में देखिए अब रिटायरमेंट के बाद उन्होंने एक पिक्चर बनाई भीमा कोरेगांव पर, और उसके बाद इस पिक्चर का हशर क्या है किसी को नहीं पता है।
बिल्कुल।
तो अगर नियाज खान को ऐसा लगता है कि वाकई अगर ऐसा कुछ हुआ है जैसा कि वो बोल रहे हैं, हालाँकि ऐसा कोई इतिहास है नहीं हिंदुस्तान में।
लेकिन आपको नहीं लगता कि अब नियाज खान उसमें सफाई करने की कोशिश कर रहे हैं, वो लगातार दूसरे ट्वीट कर रहे हैं ताकि उनने जो गलती कर दी है उसको ढकने की कोशिश कर रहे हैं, हालाँकि माफ़ी नहीं मांग रहे हैं ना वो ट्वीट को डिलीट कर रहे हैं, उस पर अड़े हुए हैं, लेकिन दूसरी बातें अलग जरूर कर रहे हैं। वो एक तरह से समर्थन जुटाने की कोशिश दिख रही है उनको।
देखिए जिस प्रकार से बीजेपी और संगठन और सरकार उन पर हमलावर हुई है, चाहे विश्वास सारंग के बयान हो, गृहमंत्री नरोत्तम मिश्रा की बात करें, बीजेपी के राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय और तमाम सारे जो नेताओं ने जिस प्रकार से कहा और नोटिस उनको देना पड़ा है, तो जाहिर सी बात है उनको ये लग रहा है कि कार्रवाई तो होना है, लेकिन वो ये चाह जो अभी तक का जो उनका एटीट्यूड है वो यही यही दर्शा रहा है कि वो शायद उंगली कटाकर शहीद होने की कैटेगरी में आना चाह रहे हैं कि उन पर जो छोटा मोटा एक्शन भी हो जाए।
और आपको नहीं लगता कि यही वजह एक ऐसी है कि उन पर कार्रवाई में देरी हो रही है? यदि वो अल्पसंख्यक नहीं होते तो अब तक हो सकता है नप दी नप चुके होते, क्योंकि यदि कार्रवाई कर, कर दी जाती है तो एक धड़े को उनके जैसे दिग्विजय सिंह अभी समर्थन में आ गए।
बिल्कुल आप देखिए, बिल्कुल ऐसा हो सकता है जो आप कह रहे हो। और हमने इसके पहले लेकिन अतीत में आप देखिए कई सारे ऐसे अफसरों ने इस प्रकार के ट्वीट या सोशल मीडिया पर ऐसी चीज़ें लिखी थी और बाद में देखिए उनके खिलाफ एक्शन हुआ, उनके खिलाफ उनको कार्रवाई करना पड़ी। हमने देखिए पिछले दिनों जो आपने आपने भी जिक्र किया था मैथिली शरण गुप्त का कि जिस प्रकार से उनको रिटायर होने के बाद लेकिन उनको उस ग्रुप से रिमूव कर दिया गया।
बिल्कुल, वो तो रिटायर्ड हैं जबकि।
कई सारे अधिकारियों को हमने देखा है कि अनीता सिंह थी जो तहसीलदार, जो सोशल मीडिया पर छाई रहती थी और केबीसी में आने के बाद से वो कई प्रकार के ट्वीट करने लगती थी।
बिल्कुल।
तो अगर आपको इस प्रकार की कुछ अभिव्यक्ति की आज़ादी है, लेकिन आपको सिविल सर्विस जो आपके जो सेवा शर्तें हैं उसका भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और ख़ास तौर से ऐसे मामलों में किसी आप सरकार की किसी स्कीम पर आप टिप्पणी करते हैं, कुछ और लिखते पढ़ते हैं तो एक समझ में आता है कि ठीक है, लेकिन आप एक ऐसे इश्यू को उठा रहे हैं जिससे विमनस्यता बढ़ने का खतरा है। और दूसरा, हम ऐसा पहली बार नहीं देख रहे हैं नियाज खान के संग। आप देखिए, पहले चाहे वो जो अबू सलेम पर किताब लिखने की बात हो तो वो के जेल में जाने की बात करने लगते हैं, इसके बाद वो कई सारी उन्होंने किताब लिखी है, तो एक एक जो वर्ग है उनसे जुड़ा।
बिल्कुल। तो आपको नहीं लगता कि उनके इस तरह के ट्वीट या बयानबाजी वो खुद सुर्खियों में बने रहने के लिए करना चाहते हैं? वो भी राजनेताओं की तरह, अफसरों की तरह उनका रवैया नहीं है।
तो अब मैं मैं वही कह रहा हूँ कि आप कि आप किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर लीजिए, इस्तीफा दे दीजिए, या आपको फिल्म का डायरेक्शन का शौक है, आप फिल्म बनाना है वो कर लीजिए, आपको किताब लिखना वो कर लीजिए, लेकिन आपका एक दायरा है और अगर सिविल सर्विस में आप हो तो आपको इसके नियमों का पालन करना चाहिए। और ख़ास तौर से कब, जब आप इस प्रकार के जब सेंसिटिव इशू को आप उठाते हैं और लगातार आप उठा रहे हैं और सरकार के नोटिस के बाद भी अभी आप रिएक्शन नहीं दे रहे हैं, लेकिन आप ट्वीट के माध्यम से बताने की कोशिश कर रहे हैं कि आप डरे नहीं हैं या आप कार्रवाई से डरते नहीं हैं। तो कुछ लोग ये भी मान के चल रहे हैं जो उनके कैडर के या जो उनको जानते हैं कि वो शायद उनकी जो आने वाली जो किताबें हैं शायद उसकी पब्लिसिटी के लिए वो अभी से एक प्लेटफॉर्म भी तैयार कर रहे हैं ताकि जब वो उनकी किताब आए तो वो हाथों हाथ उसको लिया जाए।
लेकिन ये तो सिविल सेवा सर्विस के रूल के खिलाफ है और सरकार को इस पर एक्शन लेना चाहिए, क्योंकि यदि इस तरह से आप एक्शन नहीं लेंगे तो अनुशासनहीनता तमाम अफसरों में बढ़ सकती है। और भी ऐसे अफसर हैं जो अभिव्यक्ति की आज़ादी के बहाने इस तरह के ट्वीट करके सरकार की योजनाओं पर, सरकार के सिस्टम पर भी सवाल उठा सकते हैं, क्योंकि वो सिस्टम का हिस्सा है। यदि उनको सिस्टम में कोई सुधार करना है तो बेहतर तरीके से वो सिस्टम में सुधार कर सकते हैं। सरकार के अपने प्लेटफॉर्म पर वो अपनी बात दर्ज करा सकते हैं और उसमें सुधार करा सकते हैं, पब्लिक प्लेटफॉर्म पर नहीं करनी चाहिए।
देखिए आप बिल्कुल, और हमने देखा कि हरियाणा कैडर के आप देख लिए खेमका, जिनके कितने ट्रांसफ़र हुए, लेकिन उन्होंने सार्वजनिक रूप से कभी सिस्टम के खिलाफ कुछ नहीं कहा, सरकारों के खिलाफ कुछ नहीं कहा। और जब वो रिटायर हो गए तब उन्होंने एक पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर ली कि वो अपनी जो जो भी कुछ वो सुधार करना चाहते थे विभाग वो नहीं कर पाए, शायद राजनीति के माध्यम से करें।
तो उम्मीद है कि सरकार इस पर इस पर भी ऐसी कार्रवाई करेगी कि नजीर बने और दूसरे अफसरों को सबक मिले।
और अफसरों को भी विचार करना चाहिए,
विचार करें दूसरे इस तरह की अभिव्यक्ति की आज़ादी के नाम पर किसी तरह का ट्वीट ऐसा विवादित ना कर सकें। और राजनेताओं को भी थोड़ा सब्र करना चाहिए कि यदि किसी के अफसर इस तरह की बयानबाजी कर रहे हैं तो उसके पक्ष में ना आए, क्योंकि एक नया माहौल खड़ा होता है और फिर उनको लगता है कि कोई ना कोई तो उनके पक्ष में आ जाएगा, तो उससे बढ़ावा मिलता है।
क्योंकि आप देखिए बिल्कुल आप, हम एक उदाहरण और दे दें दर्शकों को। हमने राजगढ़ के देखिए, निधि निवेदिता का जब मामला था कि थप्पड़ कांड हुआ था तो पूरी सरकार उनके पक्ष में आ गई थी, बाद में किस प्रकार से हंगामा मचा।
बिल्कुल, थप्पड़ कांड।
हमने इसके बाद देखा कि कलेक्टरों को हटाया गया छतरपुर के, कि विधायकों को उनके खिलाफ एक धरने पर बैठना पड़ा। तो ये वो स्थितियाँ जिससे सारे जनप्रतिनिधियों को सबक लेना चाहिए।
बिल्कुल। चलिए अब अगली खबर का रुख करते हैं।
तहसीलदार मांग ही करते रहे और बाजी पुलिस विभाग ने मार ली। जी हाँ, पुलिस विभाग की तर्ज पर कार्यवाहक पदोन्नति की मांग कर रहे तहसीलदारों को तो राज्य सरकार ने कार्यवाहक पदोन्नति नहीं दी, लेकिन इस बीच जेल विभाग ने अपने कर्मचारियों और अधिकारियों के लिए उच्च पद का प्रभार देने संबंधी प्रक्रिया तय कर इसके आदेश जारी कर दिए हैं। जेल विभाग के इस आदेश के बाद नायब तहसीलदार और तहसीलदार कैडर के अफसरों में एक बार फिर राजस्व विभाग और सरकार के खिलाफ आक्रोश बढ़ा है। तहसीलदार संघ ने इसके लिए राजस्व मंत्री से सहयोग न मिलने के बाद विधानसभा अध्यक्ष, मंत्रियों के दरवाजे भी खटखटाए हैं और कलेक्टरों को ज्ञापन देने का सिलसिला जारी कर रखा है। तो इसी खबर को समझेंगे हमारे सहयोगी ब्रजेश के साथ। ब्रजेश जी, हमने देखा पुलिस विभाग में भी इस प्रकार की प्रक्रिया चली और तमाम सारे और विभागों में, क्योंकि ये मामला भी जो पदोन्नति में आरक्षण की बात हो या और दूसरे जो पदोन्नति वाले मामले हैं उसमें कोर्ट में मामले फंसे हुए हैं, लेकिन तहसीलदारों को इसकी फायदा नहीं मिल पा रहा है, लेकिन जेल विभाग ने भी कर दिया और पुलिस विभाग ने भी।
देखिए मनोज जी, आपको याद होगा कि इसकी शुरुआत पुलिस महकमे ने की थी कि आप उच्च पद का प्रभार दे दीजिए क्योंकि पदोन्नति नहीं दे पा रहे हैं।
बिल्कुल।
इसके बाद सस हाँ और सशर्त दी थी कि यदि कोर्ट में वैसा फैसला आएगा तो आपको रिवर्ट भी कर दिया जाएगा।
वो सशर्त पदोन्नति दी गई थी कार्यवाहक, बिल्कुल
तो अब जेल विभाग ने भी उसका अनुसरण कर लिया। जेल विभाग भी लगातार उसकी मांग कर रहा था कि जिस तरह से पुलिस विभाग ने दिए, चूँकि गृह विभाग में ही आता है, ये अंतर्गत आता है, तो दूसरे डिपार्टमेंट में भी हो गया।
बिल्कुल
जब दो विभागों में हो गया तो निश्चित तौर पर तहसीलदारों को भी लगा कि एक मौका है और तहसीलदार भी चाहते हैं कि पिछले छः साल से उनका प्रमोशन नहीं हुआ नायब तहसीलदार तहसीलदार का। इस वजह से साढ़े आठ सौ के लगभग पद भी रिक्त हैं जो उच्च पद वाले हैं। तो उनकी लगातार मांग बढ़ रही है कि उन्हें भी उस तरह से जेल विभाग में जिस तरह से पदोन्नति दी गई है, पुलिस में पदोन्नति दी गई है, उस तरह उनको भी पदोन्नति दी जाए। लेकिन पदोन्नति नहीं मिल पाने के कारण वो लगातार ज्ञापन दे रहे हैं। अब तो कलेक्टरों तक को ज्ञापन दे रहे हैं। इससे पहले उन्होंने मंत्री से ही मुलाकात की, विधानसभा अध्यक्ष से ही मुलाकात की, क्योंकि समय पर पदोन्नति नहीं मिलने से मनोबल डाउन होता है मनोज जी। कोई भी महकमा हो, चाहे हम तहसीलदार की बात करें, चाहे पुलिस विभाग की, चाहे अन्य महकमों की, कि एक ही पद पर हाँ उसका
बिल्कुल। और उसका असर वेतन, उसका असर वेतन भत्ते और पेंशन पर भी दिखता है।
वो पेंशन वेतन भत्ते पर तो दिखता ही है मनोज जी, उनके मनोबल डाउन होने से काम पर भी फर्क पड़ता है। आदमी जो काम लगातार करते जा रहा है उसमें नयापन नहीं आएगा, उसको वो एक ही जगह पे बैठा रहेगा तो उसको भी लगेगा कि मेरी यहीं तक नौकरी है, तो क्यों मैं उतनी रुचि नहीं लेगा, उतनी कर्तव्य का पालन उतनी बेहतर तरीके से नहीं करेगा, वो अरुचि से करेगा।
बिल्कुल। या उसको लगेगा कि सरकार जब मेरी नहीं सुन रही है तो ठीक है, जो चल रहा है वो चलने दिया जाए।
और वो भी परिस्थितियाँ तब जब दूसरे राज्यों में उनको लगता है कि उनके साथ भर्ती वाले तो अब नायब तहसीलदार से डिप्टी कलेक्टर तक पहुँच गए हैं, कलेक्टर बनने वाले हैं और हम अभी भी नायब तहसीलदार तहसीलदार में ही अटके हुए हैं। तो इस कारण जो एक भावना उनके अंदर होती है, एक तो जो समाज में उनका वो साथ वो होता है कि, कि किस तरह से उनके साथ वाले कहाँ पहुँच गए हैं और वो अभी तक यहीं पर घिसट रहे हैं। तो इससे काम पर प्रभाव तो होता ही है, लेकिन सरकार को चाहिए, मेरी निजी राय भी ये है कि समय पर पदोन्नति तो सबको मिल जानी चाहिए, लेकिन हम देख रहे हैं कि पदोन्नति नहीं मिल पाती है।
बिल्कुल।
तो एक रास्ता जब निकाला है सरकार ने, इस पर अतिरिक्त खर्च भी नहीं आ रहा। जैसे हम पुलिस महकमे के देख रहे हैं तो वहाँ भी अतिरिक्त खर्च नहीं आ रहा है, तो यहाँ भी सिर्फ एक पदनाम मिल जाएगा उनको।
और वो भी और और वो भी उसी सरकार का अंग है, उसी सरकार के हिस्से हैं, जिस जिस जो हिस्सा जेल विभाग है या गृह विभाग है, तो हम देख रहे हैं कि तहसीलदार और बाकी लोग भी उसी सरकार के हिस्से हैं, तो ऐसा भी नहीं है कि उनको किसी और राज्य में पदोन्नति मिल रही हो जिसके बाद वो मांग कर रहे हैं। तो विभाग में अगर एक विभाग में पदोन्नति हो रही है तो दूसरी में भी कोई दिक्कत होना नहीं चाहिए।
बिल्कुल, और जब बाकायदा आपने समिति बना दी, चाहे जेल विभाग में आपने समिति बना दी किस तरह से आप पदोन्नति देंगे उनको, अगली पद का प्रभार देंगे, उसके लिए जेल अधीक्षक की नेतृत्व में कमेटी है, और इसी तरह की कमेटी आप तहसीलदार हो और उनके लिए भी बना सकते हैं कि वो भी कमेटी बना के निर्णय कर ले कि किस तरह से उनको पदोन्नति दी जा सकती है। हम देख रहे हैं कि राजस्थान में पहले पाँच साल में पदोन्नति दी जाती थी मनोज जी, उनको घटाकर उन्होंने तीन साल कर दिए, और हमारे साथ साथ छः साल में तो पदोन्नति नहीं हुई।
बिल्कुल,
एक जो नियम है उसका कि पाँच साल में पदोन्नति दे दी जानी चाहिए, लेकिन पाँच साल से भी ऊपर हो गए। इससे पहले हम देख रहे हैं कि मध्य प्रदेश में भी ऐसी गड़बड़ियां हुई थी, पहले भी ये मामले उठे थे और कोर्ट तक गए थे कि गलत तरीके से कुछ लोगों को पदोन्नति दे दी गई थी। तो जो गलत पदोन्नति ना मिले, लेकिन सही पदोन्नति तो मिलना ही चाहिए ताकि वो आगे बेहतर तरीके से काम कर सके। तो सरकार को इस पर विचार करना चाहिए।
निश्चित तौर पर। चलिए अब अगली खबर की ओर रुख करेंगे।
सरकार प्रदेश के युवाओं को रोजगार देने के लिए तमाम योजना चला रही है और लोन भी दे रही है। इसी क्रम में सरकार ने रोजगार देने के लिए एक और योजना लागू की है, लेकिन युवा इस योजना में कोई रुचि नहीं दिखा रहे हैं, जबकि केंद्र की योजना पर युवाओं का ज़्यादा फोकस है। दरअसल स्वरोजगार के लिए लोन देने शुरू की गई मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना में प्रदेश के युवाओं का रुझान नहीं है। इस योजना की बजाय प्रदेश के युवाओं द्वारा प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम में ज़्यादा रुचि लेकर उससे लोन लिया जा रहा है। एमएसएमई अफसरों की माने तो उद्यम क्रांति योजना में लोन के लिए तय की गई शर्तें युवाओं को रास नहीं आ रही। इसके पीछे की वजह सब्सिडी की राशि में फायदा नहीं मिलना बताया जा रहा है। इसी खबर को बेहतर तरीके से समझने की कोशिश करेंगे मनोज जी से। मनोज जी, हम देख रहे हैं कि प्रधानमंत्री की जो रोजगार योजना है उसमें नियम इस तरह से हैं कि कोई ज़्यादा नहीं है, अंतर नहीं है कि मतलब यदि आपको एक तो उम्र का बंधन नहीं है कि किस उम्र के लोगों को, और ग्रामीण और महिलाओं का एक क्राइटेरिया रखा है उन्होंने कि यदि युवा हैं या ग्रामीण क्षेत्र में हैं तो उनको इतना ही सब्सिडी दी जाएगी और महिला हैं तो उनको ज़्यादा सब्सिडी दी जाएगी।
बिल्कुल
लेकिन जो मुख्यमंत्री रोजगार योजना है उसमें कई तरह की शर्तें हैं कि एक तो उम्र की शर्त है, एक सब्सिडी की शर्त है, आपको सब्सिडी भी धीरे धीरे मिलती है और वो भी कम है पंद्रह से पच्चीस, और उसमें भी जातिगत आधार पर आपने वर्ग के आधार पर उसमें विवरण कर रखा है, भेदभाव कर रखा है कि एक तरह से हम कह सकते हैं कि अनुसूचित जनजाति का है तो उसको ज़्यादा मिल रही है, पिछड़े वर्ग का है तो उसको कम मिल रही है।
बिल्कुल।
इस तरह से आपने वर्ग वो कर रखा है, उसका वर्गीकरण कर रखा है। इस वजह से युवाओं की रुचि नहीं है उसमें और उनका रुझान प्रधानमंत्री स्वरोजगार योजना की तरफ ही बढ़ रहा है। तो इन शर्तों को आपको नहीं लगता है कि कुछ स्थिर कर देना चाहिए?
निश्चित
जैसी केंद्र सरकार की योजना में शर्तें हैं वैसी शर्तें यहाँ लागू कर दी जानी चाहिए।
निश्चित तौर पर ब्रजेश जी, हम देख रहे हैं कि मुख्यमंत्री का पूरा फोकस खासतौर से रोजगार के अवसर बनाने के लिए है और जिस प्रकार के हम देख रहे हैं कि सरकारी भर्ती हो, इसके पहले हमने जिक्र किया पदोन्नतियाँ नहीं हो पा रही, सरकारी भर्तियाँ नहीं निकल पा रही या निकल रही तो पद कम है। तो मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री की मंशा ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग स्वरोजगार करें, उसके लिए जो उनको मदद मुहैया हो सकती है वो कर सकते हैं। लेकिन जिस योजना का हम जिक्र कर रहे हैं उसमें 18 से 40 साल के युवाओं के लिए 50 लाख तक का लोन देने की बात की गई है। वो कम से कम बारहवीं पास होना ज़रूरी है। और शहरों में सब्सिडी की जो राशि तय की गई वो सामान्य पुरुष के लिए पंद्रह परसेंट और बाकी के लिए पच्चीस परसेंट है।
बिल्कुल,
इस प्रकार से एस सी एस टी के लिए पैंतीस परसेंट है और ग्रामीण क्षेत्र के युवा रोज युवाओं के लिए पच्चीस और पंद्रह फीसदी तय की गई है। और इस योजना में पशुपालन है, डेयरी के लिए लोन का प्रावधान नहीं है, जबकि ग्रामीण इलाकों में बिल्कुल ये दो बड़े ऐसे सेक्टर हैं जो सबसे ज़्यादा हैं और आदमी अगर स्वरोजगार करना चाहता है तो एक बड़ा फ़ायदा उनको हो सकता है।
जबकि ग्रामीण क्षेत्रों में इसकी ज़्यादा जरूरत है। बिल्कुल। अच्छा, शायद यही वजह रही मनोज जी, कई जिले ऐसे हैं जहां पर जीरो है, अभी तक किसी ने आवेदन ही नहीं किया, क्योंकि एक तो सबसे बड़ा कारण है सब्सिडी और जो शर्तें जोड़ दी गई हैं उसमें।
बिल्कुल, देखिए चालू वित्त वर्ष में अगर हम बात करें तो इसमें पाँच हज़ार लोगों को लोन देने का टारगेट तय किया गया है। परिस्थिति यह है कि कई जिलों में जो समस्त पोर्टल पर योजना के अंतर्गत जीरो एंट्री है।
बिल्कुल,
एक अप्रैल से जो नया फाइनेंशियल ईयर शुरू हो रहा है उसमें योजना का टारगेट पचास हज़ार किया जा चुका है।
उसमें तो टारगेट बढ़ा के पचास हजार किया गया था। जी
और इस जो P M E P G P योजना की हम बात कर रहे हैं उसमें इसलिए युवा तवज्जो दे रहे हैं क्योंकि इस योजना में पाँचवीं पास युवा को पच्चीस लाख तक लोन का प्रावधान है, जो केंद्र सरकार के इसमें साथ इसमें उम्र का कोई बंधन नहीं है।
बिल्कुल।
ग्रामीण इलाकों में युवाओं को लोन लेने की इस योजना में साढ़े छः लाख रुपए तक की सब्सिडी और पुरुषों को और साढ़े आठ लाख पौने नौ लाख तक की सब्सिडी महिलाओं को मिल रही है।
बिल्कुल।
इसके अलावा शहरी इलाकों के युवाओं को पौने चार लाख लगभग तीन लाख पैंतालीस हज़ार की सब्सिडी की बात हो रही है और सब्सिडी साल दर साल मिलेगी, जबकि उद्यम क्रांति में योजना पूरी होने के चरण के आधार पर सब्सिडी दिए जाने का प्रावधान है। तो यही कारण है कि युवा उस योजना में आकर्षित हो रहे हैं, क्योंकि ग्रामीण इलाकों में हम देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा युवा पढ़े लिखे होते नहीं हैं, लेकिन स्वरोजगार की जब वो बात आती है तो वो चाहते हैं कि वो उनकी जो इतनी पढ़ाई है उस हिसाब से वो रोजगार कर पाएँ, लेकिन उस योजना में ये दोनों चीज़ें नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो जो आपने कहा है कि निश्चित तौर पर कि सरकार को इस बारे में ध्यान देना चाहिए, इस बारे में पहल करना चाहिए, अफसरों के साथ बैठ के रिव्यू करना चाहिए कि आखिर क्यों मध्य प्रदेश के युवा मध्य प्रदेश सरकार की इस महत्वपूर्ण योजना का लाभ नहीं ले पा रहे हैं।
और जो कमियां हैं उसको दूर कर दी जानी चाहिए। और यदि केंद्र सरकार की योजना की तरफ ज़्यादा रुझान बढ़ रहा है, ज़्यादा रुचि ले रहे हैं युवा, तो क्यों ले रहे हैं, ये भी देखना चाहिए। और उससे आधार पर यदि आप सुधार कर देंगे तो निश्चित तौर पर जो टारगेट है पचास हजार का वो पूरा हो सकेगा।
बिल्कुल, निश्चित तौर पर।
चलिए अब POWER CORRIDOR में आज बस इतना ही। अगले हफ्ते मिलेंगे सरकार के कुछ नए फैसलों की अंतर्कथा के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए AnaadiTV। नमस्कार।
नमस्कार।